नवस्कार आप सभी का बहुत सवागत है प्राइम टीवी पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं प्राइम डिबेट मैं हूनितिन कुमार उत्तर प्रदेश में इस वक्त धार्मिक मुद्दे इसकदर बढ़े हुए हैं कि लगातार इनको लेकर के याचिकाओं पर याचिकाओं पढ़ रही हैं और उन पर सुनवाईया चल रही है आयोध्या हो चुका है और आयोध्या के बाद अब क्या काशी और मतुरा की बारी भ करके वहाँ पर जो सुनवाईया हुए और उसके बाद आज एक और एहम सुनवाई हुई जिसमें ये कहा गया था मुस्लिम पक्षकारों के तरफ से कि जो कोट कमिशनर है अजब मिश्रा उन्हें हटाया जाए लेकिन कोट ने इसे नहीं माना और कहा अजब मिश्रा ही कोट कमिशनर रहेंगे और इनके साथ कुछ और से कोट कमिशनरों को तेहनात कर दिया गया इसके अलावा ये भी कहा गया कि आने वाली 17 तारी को नई रिपोर्ट दर्ज कराईए कि आखिर वीडियोग्राफी में क्या क्या निकला और एक और एहम चीज़ ये हुई है कि अब में जो मस्जिद है उस इदगाह मस्जिद इस इदगाह मस्जिद को लेकर के भी कई सारे जो वाद हैं वो दायर किये गए थे और अब इस पूरे मामले को लेकर के भी काफी जो रस्ता कशी है वो शुरू हो गई है कोट में इसकी भी सुनवाईया होनी है लोगों को अमीद अब लग रहे हैं कि क्या मतुरा का भी कोई बड़ा फैसला आ सकता है आयोध्या की तरीके हमने आपको ग्यान व्यापी के बारे में बताया था कि ग्यान व्यापी मस्जिद का इतिहास क्या है इसके लावा हमने आपको ताज महल के इतिहास के बारे में भी बताया था कि आखिर तेजो महल उसे क्यों कहा जा रहा है फिलहाल आज कोट ने ताज महल की याचिका पर सुनवाई करते हुए याचिकरताओं को फटकार लगाई है और ये कहा है कि अगर शोध करना है तो पहले पिएचडी करो पिएचडी करने के बाद रिसर्च करो रिसर्च करने से अगर कोई रोगता है तब हमारे पास आना ये डिवेट का इशू है ये आप नहीं बता सकते हैं कि कोट किस पर चर्चा करेंगी क्या फैसला सुनाएगी और ये आचिका को खारिश कर दिया इसके बाद मतुरा की अगर बात करी जाए तो मतुरा में जो इदगाह मस्जिद है इसके बारे में भी बताया जाता है कि भगवान कृष्ण की जो मूर्ती है वो यहां पर स्थापित है और उसका जलाबिशेक करने का एक प्रयास जो था वो पिछले साल अखिल भारत हिंदू महासभा के लोगों कोई तरफ से किया जाना था वो कर नहीं पाये थे और उसके बाद कई सारी आचिकाएं पड़ी थी बताया जाता है कि मतुरा में भी औरंग जेब ने मंदिर को तुड़वा करके वहां पर मस्जिद बनाई थी और ये भी चीज़ बताई जा रही है कि 1979 में काशी में विश्वनात मंदिर को तुड़वा करके वहां पर ग्या तो यह इतिहास मतुरा का भी है और इस पर भी आप कही न कहीं विवाद शुरू हो गया जम इसी विशह पर चर्चा करेंगी कि आखिर उत्तर प्रदेश में लगातार यह जो धार्मिक मुद्दे हैं यह लगातार क्यों बढ़ते जा रहे हैं और अब सब कुछ इनी पर क्य करना इन नहीं कि अच्ड़ प्रदा पर क्शुरमार खर प्रदेश हो टो इस सोच के दार किया था पढ़ावी था अलग अलग इतिहासकार अलग अलग बता रहे थे कि अलग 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 अपने तर्क कर रहे हैं नियाले कोई साफ सुतरा आदेश देज़ेगा उसके बाद से जो भ्रहम है सदा सदा के लिए खत्म हो जाएगा अगर इसमें कहीं बीच का रास्ता कुछ होगा तो उसका पालन करेंगे नहीं तो सुप्रियों कोड जाएंगे पूछा फिर मेरिश्ट्या कल्चर से पूछा सबसे पूछा संतों जनक जवाब हमको किसे नहीं दिया तो नेया इन वहांसे मिलत वेकि यहां सब्सक्राइब कि नहीं कि इस तो नहीं कहा कि आपने जो जबाब आपको नहीं मिला है उनने जरूर सी ऑई सी को लेकर एक सेंट आपके साथ प्रेयर्स ती तो अगर वह एक प्रेयर्स प्रेयर्स तो तो यानि कि चारो प्रेयर्स जो आपकी थी उनको सिरे से कर दिया गया यहीं में आप लोगों से करूंगा कि प्लीज इसक malt क्을 करें आप अगर वे cop कॉलेंटि तॉप कर सकते हूं कि उन्हें को कानून है कानून को ज़स करते हैं अगर कोई कानून का कुछ पालन नहीं हो रहा है तो हम उसको ज़स करते हैं लेकिन यहां पर बात कर रहे हैं कमेटी बनाने की और वह कमेटी हम नहीं डिसाइड कर सकते कि उन कमेटी की मेंबर्स कौन होंगे जाविद दाइमत हमाइसाद समाजवादी पार्टी से हैं अकील खान साथ हमाइसाद मोविन समाज के प्रवक्ता है और अबशेक मिश्राजी हमाइसाद सीनियर डिडुकेट है इसके अलावा उमार शंकर मिश्रा धरमगोरो की रूप में अपसे थोड़े दिर में हमसे जुड़ेंगे आप सभी में मैंनों काज की डिबेट में बहुत-बहुत स्वागत है अकील खान साथ सबसे पहले मैं आपके पास आना चाहूंगा एक के बाद एक आप लोगों को कही न कहीं शिकस्त मिल रही है कहा जाए ऐसा क्योंकि कोट ने आज जो ताज के मामले पर पी आईयल दाखिल हुई थी उस पर याची करताओं को काफी फटकार लगाई और याची का को खारिच कर दिया इसके अलावा आप लोगों ने ग्यान व्यापी मस्जिद को ले करके जिस तरह से याची का पड़ी हुई थी उस पर भी कहीं न कहीं कोट ने नाराजगी जताई और ये कहा कि कोट कमिशनर नहीं बदले जाएंगे जो कोट कमिशनर है वही रहेंगे दिखिए सबसे पहले नेतन बैर बड़े जिम्मेदारी के साथ आपके चैनल वैटगर कहूंगा कि जिस तरीके से बाबरी मस्जिद अजुद्या से सुरू हुआ परकण और उसी समझ से कुछ लोग इस चीज़ जो कह रहे थे अजुद्या ले ली है और कासी और मतुरा की अब बारी है तो धीरे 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 उसी रास्ते पर चलने का प्रयास जो लोग कर रहे हैं तो मेरी समझ से ठीक नहीं है और जहां तक कोड ने यादेश दिया है सुप्रीम कोड ये कहा है कि उसकी वीडियो ग्राफरी होगी और इससे पहले जो कमिशनर मोहदय को वहां अन्युक्त किया गया था कि इनके द्वारा तो उसमें कहीं न कहीं से जो लोग वहां पर बिरोत कर रहे थे कि अंदर मस्जित के अंदर का वीडियो ग्राफरी करने का जहां तक मुझे जानकारी है वो मस्जित के अंदर जो ग्यान व्यापी मस्जित है वो 1669 से पहले से है लेकिन जो आज कहा जा रहा है कि 1669 के बाद उसमें मुर्ती मस्जित बना दी गई तो मेरी समझ से कहीं पर नहीं है उगर ऐसा है तो उसके साच मौझूद हैं और सुप्रीम कोड ने कह दिया है कि हम पूरी वीडियो ग्राफरी उसकी करवाएंगे मस्जित की भी कहा ये जा रहा है कि 1669 के पहले काशी में विश्वनात मंदिर तुड़वाएंगे गया और 1670 में भगवा केशवदेव का मंदिर मतुरा में तुड़वाएंगे गया अगर आपके पास इस तरीके का कोई प्रूब है कि मंदिर तोड़ करके वहाँ पास बनाए रही है यह अगर इस तरीके का कोई साच है पुरूब के 1669 का मतलब यह होगया 400 साल पहले 400 साल पहले तो उस समय तो मुगलों के हुकूमत हुआ करती थी और मुगलों ने जो किया तो आज अगर हम उसके कारणा में भुगत रहे हैं तो सिर्व हमको मुगलों के देन है यूँकि हिंदुस्तान का मुसल्मान बहुत इमांदारी से जो हिंदुस्तान में आये तो वहाँ पर किसी के हम बुराने से नहीं लेकिन जिन लोगों ने हमारे साथ चालबाजी की दो कोड ने कहा है कि मुसकर वीडियो गराफरी कराएंगे वो बिलकुल कराएं इन मामलों को किस नजर से देखते हैं कि नहीं से बिलकुल सुप्रिम कोड का जो भी फैसला है वो सब को मानना है वो आप हो हम हो या कोई भी हो जो कि मानने नियाले ने जो निर्देश दिये हैं और उसमें ग्राफ सचू मोहदय को भी सामिल किया गया है कि उनके उसमें किया जाएगा और एक और कमिस्नर मोहदय उनको भी सामिल किया गया है तो मैं सिर्फ इतना आपके चैनल पर बाइट करके बड़ी जुम्मदारी से कहता हूँ जो भी है बिलकुल निस्पक्छ और इ रामनिवाज जी अकिल खान की बात आपने सुनी क्या कहना है उन्होंने कहा है कि जब आई उद्ध्या का मामला हुआ था उसके बाद से ही आप लोग इस चीज की रट लगाए थे और उसी पर काम हो रहा है नहीं नितन जी कोई भी कभजय की हुई संपत थी बहुत दिनों तक कभजय में आप नहीं रह सकते हैं यह सर्विदित है फूरी दुनिया जानती है कि एज़्ध्या कासी मतुरा तीनों जगहों पर तोड़के महजित बनाई गयी थी इसका आप ने देखा कि एज़्ध्या का कासी को भी किया गया जिस तरह से और अंजेब आताई था मुझे तो दुख होता है इस बात का कि मुस्लिम समाज के मेरे भाई कुछ लोग और अंजेब को अपना आदर्स मानते हैं जिब कि वो लाखों हिंदों का हत्यारा है और उसी की वज़े पूरे देश में मलब नहीं पड़ेगी और यह सरविदित है कि करोणों हिंदों की आस्था है कासी में मतुरा में मतुरा में जिस तरह से प्रभू सिरिकस्ट के मंदिर को तोड़ करके मज़िद बनाई गई तो यह आतायों काम था और मैं कील भाईस कहना चाहूंगा ऐसे आतायों जिनों को उनक नहीं का अनुसरान मत करिये उनका उनको सनचठ देने के बात मत करिये और हसी खुशी से आप सब को छोड़ देना चाहिए क्योंकि करोणों हिंदू का आस्था है और सबको पता है कि यह तोड़ करके बनाया गया है अगर आज हिंदू समाज की आस्था के अनूरूप अगर नेयले ने आदिस किया है तो हम सबको उसका सम्मान करना चाहिए और इस बात का प्रयास करना चाहिए कि बिना किसी विवाद के जो जिसका उसको मिल जाए और उनकी अपनी आस्थाई बने रहे और देश में हिंदू-मुस्लिम और आपका उन्होंने का प्यार मौपत से दे दो हमें क्यों नहीं प्यार मौपत की बात कहां है तो दंकी हो गई सिबे मैं तुझी बहुत जिवादित मामलों में भी बहुत मुस्पच्छ रचता हूँ यह मेरी आदर आप मुद्दे उठाईए आप तीज की बात थी कि तीन हजार की हुई आज एक मैं दोबहर में इस चैनल से साथ का और मामला आगया एक हमारे बाज़पा की साथी ने इस चैनल पर कहा कि तीस हजार से अब भी पचास हजार थी राम निवाज जी पढ़े लिके आदमें हैं सज्जन देती हैं एक चीज बहुत साथ तमझ दीजिए हम हमारा डीने भारती है हमारी पुझा पद्दत हमारी आस्खा हमारा मजभ अलग है हमारा उजबेक और अरंगेव से कोई लेना देना नहीं है ना वो हमारा अधर से ना लेना देना था पाबर से जिन का लेना देना था वो लोग कौन हैं उनके साथी इस भारत के अंदर काउन थे और अंगेव को मारा मजब लाया ऑसक्ता किस काम के लिए विलाया ता है या इतिहास का भी तेह हो सकता है, भाहिस का भी तेह है, विमर्ज का भी तेह हैateurs काुए है तो एक बात कहिए रहा हूँ यह राजनिशि 한 दून पार 煮 को जगे जगे ट्राइल किया जाए. मुकदमे पर मुकदमे डाले जाएं ताज महल तो वक्रेट के तहत नहीं है अगर आपके सामने कोई समस्या है कोई पिकत है तो इसको जगे जगे हर जनपत की अदालत में और उसके बाद देश ब्यासी इस तर पर इस तरीके का अगर काम किया जा रहा है मैंने कल भी कहा मैं लगातार कह रहा हूं कि अदालत के निर्ले को सभी पच्छों को मानना चाहिए इसमें कोई किंट परंक नहीं है अधिया दुलाद अजब निर्ले आ रहाता है आने के बहुत पहले दो वर्थ पूर थे हम लोग एक लगातार जो है अपने आलिमों से बात कर रहे थे कि निर्ले अगर हमारे पच्छ में भी आ जाए तो हमें क्या करना चाहिए हम लोगों ने उननीस हजार आलिमों से देश भर के एक पुरा सर्वे किया था उननीस हजार लोगों में साई दो दर्जन लोग आईते थे उनको छोड़कर सभी ने कहा था कि अगर हमारे पच्छ में भी निर्ले आएगा तो हम कानूनी स्रक्रिया के बाद उस इस्थान को हम हिंदू पच्छ को सौपने के लिए बिल्कुल मन बना चुके हैं उसमें कोई किंतु परन तो नहीं है हम उस पर कोई दावा नहीं करेंगे मिलने आ जाने के बाद आज देखिए अगर इसको अगर कानूनी तवर पर नितिन भाई देखा जाए वक्त तंसद के अधिनियम के ताहें देश के अंदर सेंट्रल वक्त कल्टिल है राजियों में वक्त बोल्ड है अगर और उस्तर प् अगर सरकार का काम होता है वितंगतियों को पेचीजियों को समाधान करना ना कि उसको उल्डाना राजिनी तक ना जिस तरीके से काम कर रही है वो इस देश के लिए दुखा गए और लगातार ये प्रयास हो रहा है कि मुगल हो औरंग्येव हो बाबर हो रोहनलिया हो बंग अगर सरकार का एक निकाए है सरकार को चाहिए कि वो मीडियेटर बने और जहां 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 पर ध्वंत के निसान है वो पुरातत विभाग से उसका सर्वे करा ले या दाच पेस कर लें और वादी पच्छ है इसके बीच में सरकार बाइट कर क्यों मामले को सुल्जाना चाहती है इसको गली गली गाउं गाउं गुमा कर किसे एजेंडे को पूरा करना चाहते है वो जो एजेंडा है वो के सब समझ रहा है हम भी समझ रहे हैं सभी लोग समझ रहे है अच्छा मतलब किसी एजेंडे के मैं यह कहिरा हूँ किसी एजन्डे के तहद जान बूज के किया जा रहा है है। रामनिवाज जी करवा रही है। किसी चैनल को बाइटते हैं, पाँच लोग होते हैं, अगर हम अकेले हैं, तो सब के सब लोग हमको टारगेट करते हैं बाहिसियत मुतलमाने, लाखिर ये अफमान इतना उस्पिलम कब तक किया जाएगा, अगर कब तक खामोस रहें, अगर हम बहुत स्थांती के साथ सुनते ह हैं, अगर हम अच्छी बात भी करना चाहते हैं, तो कोई सुनने को सयार नहीं है, तब आपको आज एक चिपली आई, या रहे अब तुम्हारी आवकाद के आए, बाबा के बुल्डोजर से जर गए, यहां तक मामला आ गया है, अगर इसी तरीके से करना है, कीजी है, आपक इसने रोका है, मैं को कह रहा हूँ, वकबोर्ड सरकार का है, वकबोर्ड मस्जिदों का मस्जिद पंजी करत हो या नग पंजी करत हो, उसका केर टेकर सिर्फ और सिर्फ सुननी सेंट्रल वकबोर्ड है, उससर प्रदेश में जो सुननी मस्जिदे है, शिया मस्जिदों का क आपके पास मैं आता हूं आपके पास अभिशेक मिश्राम आज साथ सीनर दीवक्ता हैं अभिशेक जी लगातार इस तरह के जो मामले उट रहा है और अभी जाविद भाई ने बहुत एहम बात की कि हम भी कर अगर किसी और दूसरे चैनल में बैट रहे हैं लोगों के बीच ब माहौल बनाया गया है यह बन गया है पर सितियां कोई भी रही हूं मैं किसी के उपर प्रेटिकाद आरोप नहीं लगा रहा हूं लेकिन यह जो धार्मिक उनुमात फैला करके इस देश में जो एक संपरदाइक बटवारा करने के जो एक तरीका बनाया जा रहा है जो यह पर से जहातर मुसल्मान तो हिंदू है अगर आज की तारीक में जो भी मुसल्मान है अगर उनकी तीन चार पीडी पहले के उनके बाबा परदादाओं का आप नाम देखेंगे तो उसमें ज्यादर से आपको हिंदू मिलेंगे 70% और यह बीदेशों में जब जाते हैं खातर से जब साओ檬 जाते हैं दूब Rise झातर और जो उसमिम्म देश वहां पर इनको यही का जाता है की तो भारती हिंक्री मुसल्मान है उनके साथ तु आजीब परिस्टिया मैंवर मनने को तैयार रहना ना। उनको कौन बना रहा है। कौन भारतिया है की नहीं है मुसलमान भारत के साथ है की नहीं सवाल थे मेरह सब पर इन पर उठते हैं मैई मेरे सुन में यह यह पन्नेमे मैं एक पर सित्यां उठी एक बीवात चला और उस बीवात का क्या हस्र हुआ हमने अब जो ने देखा और कब तक चला कब से उठा कब से ले करके चलता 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 बाने में कित्रा बिध्वनसक हुआ और उसके बाद जाके 2019 में जाकर कि वह आनुतो गर्तवा फानल हो गया तब तक किसी को समझ्या नहीं हुई और दूसी चीज़ों के ले करके 1991 में कानून भी बन गया संसथ से पास भी हो गया कि प्लेस आफ वर्सिप बनाया गया जिसमें यह कहा गया कि 15 आगास 1947 तक इस देश के अंदर जो भी धार्मिक संस्था जिस भी इस चित में है वो मंदिर है वो मश्रित है वो चर्च है गिरजागर है जो कुछ भी है वो अब प्रस्चित में बनी रहेगी उसको दूसरा भूट नहीं दिया जाएगा तो अब प्लेस आफ वर्सिप बनाया है इसके बाद आज की तारिक में सरकार पूरी तरह से बहुमत में है यह कानून आज भी एक्जिस्ट कर रहा है इसको अपने समापत नहीं किया है इसको चैलें करना कर देए कि निप्टार नहीं करते रहेंगे नहीं कैना फिसके को अब तरह rush घेंगे कि ने बाई वरांसी क्यों कि बाननेवे में जब आप जो है आयोद्यया का मुद्धा चला रहे हैं अब आपको नहीं पता था कि मतुरा भी है अब आज जब सब कुछ सांथ हो गया सारा मुद्धा खतम हो गया यह तैं हो गया कि ठीक भाई रांजन-mum आपकी आप ले लीजे मस्जिद इनकी है यहाँ पांच बेकर जमीन इनको दी जा रहे है यहाँ पर यह अपनी मर्जिद बना ले तो अब आपको यह जब वहाँ खतम हो गया कोई बात नहीं रहे तो आपको दूसरा कानून रास्ता याद आ गया यह कब तक आप चलाते रहेंगे और भी मुद्दे है इस देस के अंदर प्लस आप जो बात कहते हैं कि आतंका ही ओ बाबर आया औरंगजेब आया यह आया बै किसे ने बुलाया था क्या हमने बुलाया था उनको क्या कि अस देस में तब संक्ति परत कानून था जिसकी तलवार में ताकत थी जो युद्ध करके जीत पाया वो रहा और जिसने अपनी मर्जी से जो कानून चलाया वो चला उस समय जो सत्ता में रहा जिसकी भी सासल सत्ता रही युद्ध हुआ युद्ध में पराजित हुए आप आप हारे अगला जीता और उसने अपने हिजाब से अपना क तो जो मुसल्मान है यहां है अधु इस देस के लिए में पाकिस्ताह सेाइक ऑरी फॉर्ञ्स्स वह साहियर मुसलिम को यह बात करता है वह हुं हिंडु परोधी हो जाता और सऴ्यूरियों नाम की यह और कि लिएक इलबाता हुए- व्य०्म को च Inejrast तुमने लिया हम लेंगे यही होता रहेगा हमारे बच्चे आगे इस दन कुझे लेंगे आज आप कर रहें कर रहे हैं हिंदु धर्मगुरू ओमा शंकर जी आवाज में लिए आपको मेरी उमा शंकर जी आप मुझे सुन पा रहे हैं उमा शंकर जी तीन सवाल खड़े हुए हैं पहली चीज तो यह अकील खान साब है मुमिन सबाद से इनका यह कहना है कि जो पूरवच करके चले गया जो और जो और जो और जेव करके चला गया वो हमारे उपर क्यों थोपा जा रहा हैं दूसरी चीज जावेद खान साब जावेद हैमाद साब हमाई साथ समाजवादी पार्टी से हैं उनका यह कहना है कि आज की समय में ऐसी स्थिती उत्पन हो गई है कि हम लोगों को आरूपी या हम लोगों को मुझरिम की नजर से देखा जा रहा है हम कहीं भी बैट रहे देखें अभी तक देश का माहौल बड़ा अलब प्रकारगा था रांजर मुमी के मुद्दे में भी कहा जाता था यह लुक फिर्फ वायदा करते हैं विजेपी बाले और कुछ कर नहीं रहें लेकिर बडवत के पासे सुप्रेम को उसमें इसमें इसमें डिजियर एंठेव अधिर भी खूस है इरान जर्मी का मंदर बन रहा है बिबाश समाथ तो रहा है बनारस के भी मंदर में भी लेके सबको मालूम है और जारी पिहास को देखा जाए तो वर्ल्ड के तमाम एसे हाईटर सेंजियों ने लिखा रहे थी बातों को कैसे कैसे मुस्मिन माकरान पाउ अधिरों ने मंदिरों को तोड़ करके मफित बनवाया तो अगर वो हिंदू समाज अगर अगर आज इसको लग रहा है भाई हमें माडनी चाहिए तो मुझे रहा है इसमें को बुडाई नहीं है अगर लोग देखिये हम इनको कुछ काना स्वाइब जाएंगे लेकर इसको तेसे प्रसंद नहीं है जिनका सारा अगर आज बिजेशों से अधियार नहीं आ रहे है अज दंगे नहीं हो रहे है अज किद्नेटिक नहीं हो रही है प्रालम नहीं आ रही है इनका इसमें नहीं है मंदिर का मैजर तो हजारों साल के तिहार से उस्तिके पहतुरों र प्राजीन वातावन का कोई चिन नहीं नहीं है। लेकिन सुप्रेम कोर से बेलट होगा और खरेगा तो करना ही पड़ेगा और आप पूरा दिखेंगे पूरी दुन्या से जिखेगी जैसे राम देरे बोनी का पाइटर सावित हुआ वैसे एधी सावित होगा कि वो भी हिंदु मंदर पहले था। ही है क्योंकि चाहे वो हिंदुत का एजंडा लियाएं और चाहे हम मुस्लिम का एजंडा लियाएं लेकिन ये भी सरकार से हमारी मांग है कि ये मंदर मंदर मस्जित मस्जित से हमारा पेट नहीं भरने वाला हमें तो सिच्छा की बात सरकार करे हमें रोजगार की बात करे हमें मंदर मस्जित पे बहुत लर चुके हैं क्योंकि हम मंदर और मस्जित से हमारा पेट नहीं भरने वाला हमारे बच्चों को मस्जित से और मंदर से सिच्छा तालिम नहीं हासिल होने वाली है हमारे बच्चों का स्वास्त मंदर और मस्जित से ठीक होने वाला नहीं है इसलिए हम चाहते हैं कि जो सुप्रीम कोड ने कहा है वहाँ वीडियो रिकार्डिंग के लिए वो रिकार्ड करके ले जाए वहाँ दिखाएं अगर ऐसे साच वाम मौजूद है तो अपने सुप्रीम कोड को सरकार बारतियनता पालिटी की बात अगर करें तो केंदर में भी स सरकार है इनके हाथ में सकता है चाहे हिंदुस्तान के सारे मंदिर बना करके सारे मस्जिद तोड़ दे इनका कौन क्या कर लेगा इसलिए हमें कुछ नहीं चाहिए अब मंदिर मस्जिद पर हम बहुत लड़ाई कर चुके हैं हमारा बहुत सोचड हो चुका है हम सिर्फ यह जरूरत है जब हम सिच्छित हो जाएंगे तो मंदिर जिसको बनाना बना लेगा जिसको मस्जित बनाना बना ले लेगा लेकिन हमें आज एकता और आपसदारी और भायचारे की जरूरत है क्योंकि मंदिर जब का बनाया गया है और जब से बताया जा रहा है वो आज से साल 500 साल पहले की बात है वो मुगलों ने क्या किया मुगल हमारे पूरवज नहीं है ना औरंगेव हमारे पूरवज है इसलिए हम सिर्फ बितना कहना चाहते है राम निवाद भाई से कि हम लोगों के स्वास की जरूरत है हम लोगों के सिच्छा की जरूरत है हम लोगों के ओर रहे हैं आप चार से पुराना इतियास मंदिर वाली फारी टीजे एक हो जाएंगे न यह लोगो तो आगे आना ती एक यह वह घर आगर ऑगर न्दिर बनाई यह पाई बाई तरह प्लिकर करे में इतना आनंद का इस रहेगा देश के उनती साबित हो ले है उमा संकर जी व तो भी रिपोर्ट है, सत्रा थारीक को मांगी गाई है, हो सकता है, सत्रा को ना पहुच पाए, दो चार पाइज दिन में पहुच जाएगी, ऐसी कोई बात नहीं है, वहाँ पर सारे लोग अच्छे हैं, जो कमिश्टर महुदाय दो हैं, और उसके ग्रास सची महुदाय भी व हैं, हणवाण जी ग्रूप में जोगरी जी जनम ले चुके हैं, तारी बखावड़्या होने जा रही है, और धेखेयेगा पार, फ़साथ़ साल में जर इस देज इतना होनाती होगा, तो रहे कि किसी कारकम में था, जहाए जाओधी अड़कर नवकरी कर रहे थे, उन सबोने बता है कि हम वोगा सम्मान नहीं होटा था, आज कर रहा है। जो बहुआ होगी अब अब अभर बता रहे हैं लोगा सम्मान होगा। आप जब देखेंगे, मात पाँ तर फाल कंदर समस्टायम मट जाएंगी, और इडिस के हर अग्णों तर अग्णी कर रहा है, तरकी कर रहा है, इकना प्रसंट है कि प्रसंट है कि प्ज़पी गवर्मेंट से क्या कहा जाए, जब देवस्टाथी होगी, तारे दच्छों को र देर नहीं है, आप दिकास की गतिदोशे कितना पर यह हो रहा है, तारा दिकास हो जाए, जहाए, मंदिर मक्सित का मुझ्टा निक्ता, आप देशंगे, सारी दोस्ता हो नहीं लोगेगी, आज की डेटी में कमसंट गंगे नहीं हो रहा है, ठीक है मिश्टाजी मैं आता हू में भी और उत्तर प्रदेश में भी सरका है, नहीं नितिन भई, जावेद भई अच्छे विक्ति हैं और इनकी अच्छी सोच है, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूं, कि जब भारत पाकिस्तान का मैच होता है, अगर कहीं गलती से पाकिस्तान जीत गया, तो पटाह कौन फ अच्छे विक्ति हैं, लेकिन जो कुछ लोग ऐसा करते हैं, उनकी वज़े पूरा समाज बदनाम होता है, इसलिए आप सब की, हम सब की जिम्यदारी है, कि एकर कोई गलती आगे हो गई है, जिस तरह से इतिहास है, और सब को पता है, जाविद भाई को भी पता है, मौमिन मंदिर रहे, महजिद कास्ति तो नहीं था, महजिद न रहे, तो सुच्छा दे दना चाहिए, क्योंकि इस तरह आप कितने लंबा समय ब्यात के हैं, लेकिन आखरी में हुआ तो वही, तो अकील खान कहे रहे हैं, रिपोर्ट आजाने दीजे फिर बताएंगे, नहीं, रिप कि आपके मन में चौर है, आपको पता किर कैमरा अंदर चला गया, फचाई बाहर आ जाएगी, इसलिए आज कोट ने निरने किया है, हम सब को मानना चाहिए, और हमको अमीद है, कि जैसे अध्या का हल हो गया, वैसे कास्ति और मतुरा का भी होगा, और सब अच्छा ही होगा ठीक, अकिल कान क्या कह रहे थे, कुछ कहना चाह रहे थे, आप 20 में, मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा था, कि राब निवास भाई ने जो कहा, कि दिल बड़ा करना चाहिए, और जब वहाँ पर कैमरा गाएं है, सुप्रिम कोट ने पहले नहीं कहा था कि मुश के अंदर जा होता है, भले वो सब्ता में छे दिन नमाज न पढ़ें, लेकिन सुकर के दिन, वो नहा धो करके मालूम भले कुछ ना हो, लेकिन वो टोपी लगा करके मस्जित पहुच जाएंगे, भीर थी, लेकिन कोट ने ये कही पर नहीं कहा था, कि मस्जित के अंदर की ग्राफरी जाएंगे, ये मैं कहना चाहि रहा था, जाविद भाई, रामनिवास जी ने जो कहा है, उसका क्या जाएंगे, रामनिवास जी जो कह रहा है, या अभी अभी सेट जी ने बहुत अच्छी बात कहीं, उनका बावा आमारी हों जो पिगत दूद से, जे, इस्थितिया क्या है किसने तोड़ा, किसने क्या किया, अगर इतिहाद को ठीक है, आपकी आस्था है, उसरे समुदाई की भी आस्था है, तो आस्था से अगर आस्था का चक्राओ है, तो मैं उस आस्था को तो किसी भी मानो जीवन के लिए उचित नहीं बाता, ठीक है, हमारी परंपरा रही है, अगर इतिहास को कितना आप कहां तक पूरे देंगे कड इस देश के अंदर इतिहास जेबी तो रहा है आप पुनातन इतिहास को पढ़िए कि बहुत इस्टूपों को बहुत मठों को इस देश के अंदर किस तरीके से तोला गया भारत के बना बहुत दुपन्स आज पुरी दुनिया में लाए-ला रहा है लेकिन भारत के अंदर उसका तस्यानाश हो जो सांती का समता का ममता का संदेश देता था वो कहां है मैं तो रामनिवाल जी से और उमासंगांटी से कह रहा हूं कि मैने तो गाओं में हम लोग कथाएं होती थी हम लोग भी बाई जाते थे बंडित की क्या कहते हैं अंत में तरा प्रारत्ना कराते से विश्चू का कल्यान हो, मानो का कल्यान हो आज वसुधाय कोचमकम यही तो भारत की सब्वता और संस्क्रत का मूल है, यही तो सार है, आज ना मानो कल्यान की बात है, ना विस्तु के कल्यान की बात है, आज धर्म-पंत-पूजा-पद्दत के आधार पर नफलत का पूरा माहौल बना हुआ है, इसको हमा हमी जिम्मेद पाकिस्तान के माइक की यहां की आतंकोवाद की अरे आतंकोवाद के साथ काउन ख़ला होगा जो लोग खले रहे हैं अगर उस पर अगर हम बात करेंगे तो यह जाईवर्ट हो जाएगी कहीं सब्सक्राइब समाज में अगर कोई विक्त माजशक्ता का ब्याकिती है यह सच है कि वो सरकार की नहीं हमारी जिम्मेदारी है हमारा नाइतिक कर्तभ है कि हम इन लोगों का विरोज करें लेकिन जब समाज का एक बढ़ा तबगा जब आयता करत करने वालों का मुस्लिम समधाय में धिरोध करते हैं तो क्या इस्थियां उत्पन होती हैं हमें प्रसासंग का संदच्छा नहीं मिलता है हम दो तरब से अभी चेक जिने बहुत सही बात कही है कि हम अकील भाई भी जानते होंगे कि जब हम हमारे परिवार के लोग हज के ल तो दो पाटों के बीच में थाथाए जा चुके हैं कि आउरंगे मुगलों का रोंग्याओं का बंगला देशियों का जिन्ना का सारा हिसाथ किताब जावेश से वतूलों अकील खान से वतूलों या जो दूसरे लोग हैं अब उस्तमता ममता की भावना किसमें रह गई है हम किसी हिंदू के आगन में आज जाने की हैसियत में नहीं है जो बहने 10 साथ पहले तक पहली राखी मानने की हो हमसे हमारे परिवार में करती थी आज उनके बीच में संबंध है लेकिन दूरियां कि बलती चली जा रहे हैं जिस बहन का तिलक हमने चलाया था भाइबन के आज वो परिवाल भी हमते दूर है, तो ये पिला, ये धर्द जिसने भोगा है, जो लोग धर्द को राजनीत का और धंदे के लास्ते पर ले जा चुके हैं, उनको इसकी पिला नहीं है, वो कोई भी हो, हिंदू हो, मुसल्मान हो, हिसाई हो, सिक्को, धर्द उसको होता है, इसके जो मूल मंत्रा है, वो समता और मंता है, वो समता और मंता है, इसके अतरिक तो कुछ नहीं है, इसलाम ने कभी नहीं का, एक आयद कोई दिखा दे, कि उसने दूसरे धर्म के धिरुद, कोई आईती रवनीत की बात की हो, आईता अपमान जनक सब्द इस्तमाल किया हो, यही इसलाम ने, कुरान ने भी कहा, कि आपका धर्माद को मुबारक हमारा धर्मम को, हमें क्या है खिद्मते कल, मानों सेवा क्या है, इस पर तो यह देश बात आज करने को तयार नहीं है, क्या इतने हम भी कर गए हैं, कि आप उमासंकर गी है, हमको अपने घर के चाई नहीं पि यह दूनिया आखिर इस देश को, इस देश के लोगों को कहा ले जाकर ख़वी करेंगी, अगर समाधान क्या ही है, तो मैं तो कह रहा हूँ कि जो संबिधान सम्मत है, जो आपके सास्थ हुआ है, हमें उस पर गर्व नहीं है कि हम गर्व कर रहे हैं, हमें औरंग यह ते क्य क्यारिस्टाथा, मामสिंद्चे उन और उनका ही जाटाथा, जो लोग आज इस देश के सिरव ना चाहते हैं, हम तो आपके सास्थ हुआ है, जो सकार अतमख है, जो हमने महुवत भाइचारा पर ठाक्र सकती है, उसको अपना लो आउ घले मिलो, वाज़ोड़्यात ने बना किसी ने कोई किन्त परंत किया किसी ने बिरोज किया इस भावना कोई नहीं समझना चाहता है आप से ले लो आप किसी वी जाज जिराधिरी का हो जो हमारा पर्चित है आज भी हम रिस्ता रखते हैं तो दिल से रखते हैं दोस्टी का मतलब चाहए दो धन अस्त जो लोग जब आस तो चुटे हो यह राम जोहाद सलाम दूआ यह मुच्रता मैं इसको नहीं समझता हूँ मैंने अपने जीवन में एक बात एक दलिट ज्यक्ति को अपने बच्पन में भंगी कह दिया था तो उसके पीछे हमारे पिता जी ने हमको गुलाब की जगगालों से मारने का काम किया था कि यह है को यह मुझ को क्या कैसे है तो वो जो एक रिस्ता है वो आज भी ताता दादा नामी चाची का बना हुआ है इस्ता कोई समात नहीं कर पाएगा चाहे इस देश में जितनी नफ करेंगे उसे बाद भी यह हमारे भाई रहेंगे कितनी नफरत करें यह तो मैं चैलेंज कर रहा हूं यह जीवन में मेरे और मेरे रच्ट में यह कभी समात होने वाला नहीं है तो मेरा सुदा सब्से हम रोध है वो कोई पच्छो या आप लोग सही सुलता का सहीं सीलता का प चक्राओं मत परो सरकार काम है विसंगतियों को समात करना मुशलिम पच्छों वकबोर्ड हो सनातन धर्थ के हमारे भाई हो इक में सरकार मीडियेट करें जिसका दावा है जावी ठीक मैं आता हूं जावे ने बहुत एहम बाते कहीं क्या कहने से जावेद भाई बेतिकत रूप से बहुत अच्छे इंसान है और जिस पार्टी में है कभी उनके नेताओं ने ऐसे सब्दों परियोग किया है तो जैसे अभी इतना विवाद चल लाया है हर विवाद में भाजपा को सामिल करते हैं तो कहिए भारती जनता पार्टिक सुक्र मन यह कि पूरे देश में अमन्चैन है अगर कहीं कांग्रेश सरकार होती और कोट नर्णय आ गया होता तो पूरे देश में कतल्याम हो गया होता जैवेद भाई उसमें हिंदू ही मरते मुसलिम ही मरते यह तो मोदी जी का और योगी जी का सुक्र है कि उनके कारकाल में ऐसा न तो मंदिर बनेगा अगर मत्रुआ में दिल्ली मिरोड किस ने बनाई उसको पाठे करम किस ने लिखा उसको महान किस ने कहा जिन लोगों ने लिखा है गलतिया उनकी है उनकी वजय आपके समाज पर उगलिया उटती है इसलिए मेराब सबसे आगर रहे कि अगर कहीं गलती कुछ लोगों ने किया है उसकी फजा पूरे समाज को न मिले इसलिए जो समाज समझता है इस बात को उस समाज को आगे आना पड़ेगा और अपने समाज को मैं अच्छार ज़िए लेकिन उसको चमधने कि आउ सकता है anda 취ारIm करें, इत्यास निखाय की लिए november? अगर हम अगिए की तीयान का परिश्य देंगे तो जिश्री कुर्वेक scene ओरonne वादान की जिसा में उस बार्ख पर उज्राद्व परम चलेगा। ठीक सर्डेक, अबशेख जी, सबकी बास सुनी आपने क्या कहता ह। ठीक है, अगर कोई चीज कानून में कोई नयाले में है तो नयाले में लंबे दें, नेयालियों kar hai keer क कानुनी अधार पर साच्यों के अधार पर कोछी तैय करेगा मेरा कहना यह है कि यह रुक क्यों होता है एक खतम हुए तो अब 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 आप फिस्वी तक सान पैटे डिया था खतम हुए तुछ की है यह पिर दूसरा खताम है तो तीसरा मतलब यह जो धार्मिक भाउना है इसको जगाए रखना है पोलराइजेशन बनाए रखना है जिससे और मुद्धे खतम रहें अधरवाइस जो करना है आप करजे आप संसत में हैं आज की तारियर पूरी तरह से पहुमत में हैं राजसभा में भी हैं लोकसभा में भी हैं आप एक अलग से कानून ले आएए इस कानून भो खतम कर दीजे और सर्वे करा करके आप जो भी है दो चार पांट दस साल होगा एक पच्को दिक्कत होगी दूसरे पच्को लेकिन कम से कम एक समय में इस मुद्धों का हल खतम होगा सन 47 से आज ह हम एक ही बात पर बात करते हैं हिंदू-मुसल्मान हम अपने हिंदूस्तान की बात करें किसी भी धर्म का हो किसी भी संप्रदाय का हो बात यहां पर सिच्छा की होनी चाहिए बात यहां पर महंगाई बढ़ रही उस पर होनी चाहिए और भी तमाओं चीज़े देश के विक तो ऑड़िजी ने कहा कि नयाले में है, नयाले ताएं करेगा, बिल्कुल ताएं करेगा, इसमें कोई दोराह नहीं है। लेकिन यहां पर प्रणाएं प्रति करते रहें। और लोग यहां पर नफरत फैलाते रहें, जो जावेद जी ने कहा, कि बहुत से परिवारों संबन्द छूट गए, हमको भी वो तकलीफ है, हमारे भी संबन्द है, लेकिन जब इस तरह से धार्मी भावनाय जागरित की जाती है, जब इतिहास को बदला जाता है, जब इतिहा होना चाहिए, जो भी है, वो होनी चाहिए, मैं जमना उपाद्याजी की बस दो लाइनों से अपनी बाग खतम कर दूँगा, कि मत चिरागों को हवा दो, बस्तियां जल जाएंगी, ये वो हवन है, जिसमें उंगलियां जल जाएंगी, और आग चाहे राम की हो, या बाबर क लग गई, तो आईते चौपाईयां जल जाएंगी, आप इस दोनों को ध्यार रखिए, और यही बात हिंदुस्तान की होनी चाहिए, बात हिंदू और मुसल्मान की नहीं होनी चाहिए, पैसी इतना जाएंगा, दन्यवाद आप सभी का, इस डिबेट में चुड़ने के लि हमारा देश सौहार्द का देश है, प्रेम का देश है, और यहां पर प्रेम बने रहना जरूरी है, और उस प्रेम में बढ़ावा होते रहना भी बहुत जरूरी है, लेकि जिस तरह से बीते दिनों काफी कुछ ऐसी घटनाए हुई है, या काफी कुछ ऐसे विवाद हुए ह जो कहीं न कहीं आपस के प्रेम को खतम करते हुए या बिगाड़ते हुए नजरा हैं तो हमें और आपको इन चीजों से बचकर रहना बहुत जरूरी है फिलाल आज की इस डिबेट में ताहिं मुझे दिन्मति नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार